दोस्तों इस वीडियो में आप लोग देख सकते हो आपकी स्क्रीन पर आधार कार्ड की Receving है। दोस्तों इस वीडियो में आज हम सीखने वाले हैं कि आधार कार्ड की Receving से हम कैसे चेक कर सकते हैं कि हमने जो भी आधार कार्ड में अपडेट करवाया हुआ था, मतलब सीधी एवं सरल भाषा में समझे कि आधार कार्ड का अपडेट स्टेटस कैसे चेक कर सकते हैं इस Receving के माध्यम से। दोस्तों यदि आपने भी आधार कार्ड में कुछ भी अपडेट करवाया है और अब आप ये चेक करना चाहते हो कि वो सफलतापूर्वक जो है अपडेट हो गया है या फिर प्रोसेस में चल रहा है। दोस्तों ज़्यादा टाइम ना लेते हुए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। इस Receving की सहायता से आधार कार्ड का अपडेट स्टेटस चेक कर लेते हैं।
आपको सबसे पहले क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद सर्च बार में टाइप कर देना है U I D A I. दोस्तों जैसे ही आप U I D A I लिखकर सर्च करोगे तो आपके सामने पहली वेबसाइट देखने को मिल जाएगी U I D A I. आपको दोस्तों इसी पर क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप U I D A I पर क्लिक कर दोगे तो आपके सामने फिर से एक नया पेज ओपन हो जाएगा। आप लोग देख सकते हो कुछ इस तरीके से। यहाँ पर हमने जो है थ्री डॉट पर डेस्कटॉप मोड किया हुआ है, इसको पहले हम हटा देते हैं। दोस्तों जब आप क्रोम ब्राउज़र से U I D A I लिखकर सर्च करोगे तो आपके सामने जो है इस तरीके से है पेज ओपन हो जाएगा। आप लोग देख सकते हो यहाँ पर जो वेबसाइट की लैंग्वेज है वो हमारे में हिंदी है, तो हम इसे इंग्लिश कर लेते हैं, आपके में शायद इंग्लिश ही दिख रही हो। तो थ्री लाइन के सामने ए और आ का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे और इंग्लिश सिलेक्ट कर लेंगे। दोस्तों इंग्लिश सिलेक्ट करने के बाद ये पूरा का पूरा पेज, पूरी की पूरी वेबसाइट जो है इंग्लिश में हो जाएगी। शायद दोस्तों आपने जब सर्च किया हो U I D A I और आपने क्लिक किया हो वेब पर तो कुछ इस तरीके से आपको दिख रहा हो। तो आपको क्या करना है, क्रॉस के आइकन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों क्रॉस के आइकन पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर पहला ऑप्शन है अपडेट आधार। आपको पता है कि कोई भी चीज़ हम अपडेट कराते हैं वो हमें अपडेट आधार में देखने को मिलती है। यहाँ पर दोस्तों तीसरा ऑप्शन है चेक aadhar update status. आपको दोस्तों चेक aadhar update status पर क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप चेक aadhar update status पर क्लिक कर दोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से स्क्रीन दिखाई देगी, जैसा कि आप लोग देख सकते हो। यहाँ पर दोस्तों आपको डालना है एनरोलमेंट आईडी, मतलब कि दोस्तों जो अभी अभी आप Receving देख रहे थे उसमें जो हम आपको बता रहे थे Update Request Number, आपको दोस्तों यहाँ पर Update Request Number डाल देना है। दोस्तों Update Request Number जब आप यहाँ पर डालो फिर आपको क्या करना है, यहाँ पर दोस्तों आपने जिस तारीख को जिस ईयर में अपडेट करवाया हुआ हो आपको यहाँ पर लिख देना है। जैसे आप Update Request Number डाल दोगे, Update Request Number डालने के बाद जस्ट आपको उसी में लिख देना है आपने जिस ईयर को करवाया हुआ है ईयर, जैसे 2023 है, मंथ 8 है और डेट आपकी 15 है, तो इस तरीके से 2023 8 15। फिर आपको दोस्तों वहाँ पर एक टाइम देखने को मिलता है, जैसे वहाँ पर लिखा होगा पंद्रह तैंतालीस पैंतालीस, तो दोस्तों आपको यहाँ पर टाइप कर देना है। हम आपको टाइप करके दिखा देते हैं और आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको इंटर कैप्चा कर देना है। यदि आपको कैप्चा समझ में नहीं आता है तो आप इसे चेंज भी कर सकते हो। आप लोग देख सकते हो चेंज हो गया है। आप लोग देख सकते हो यहाँ पर लिखा भी है UIDAI वालों ने कि चेक आधार स्टेटस कैसे करेंगे। सबसे पहले एनरोलमेंट आईडी में जो डिजिट होते हैं आप लोग देख सकते हो चार तीन सात दो नौ पाँच चौदह, यहाँ पर चौदह डिजिट दिखा रहा है और चौदह डिजिट यदि इसमें होते हैं, हाँ चौदह ही है, आप लोग देख सकते हो इसमें यहाँ पर लिखा हुआ है। आपके अपडेट रिक्वेस्ट आधार नंबर में चौदह डिजिट होंगे। फिर आपको क्या करना है, ईयर मंथ और डेट डालना है यहाँ पर। फिर आपको हावर मिनट सेकेंड मतलब कि जो टाइम है वो डाल देना है। तो फटाफट से हम यहाँ पर दोस्तों जो है यहाँ पर डाल देते हैं और कैप्चा को फिल कर देते हैं। आप देख सकते हो हमने यहाँ पर जो Update Request Number था वो डाला, फिर जो ईयर थी वो डाली, फिर जो मंथ था वो डाला, फिर जो डेट थी वो डाली और जो टाइम उसमें दिया हुआ था वो बिल्कुल वैसा ही आपको डाल देना है और कैप्चा डाल के सबमिट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप कैप्चा डालकर सबमिट पर क्लिक कर दोगे तो आप देख सकते हो यहाँ पर नीचे आ गया है request accepted stage validation stage complete और यहाँ पर देख सकते हो लिखा हुआ है your Aadhaar has been generated while your Aadhaar is being printed and posted to you, please download e Aadhaar from W W dot U I D A I dot G O V dot in. मतलब कि दोस्तों जो हमने आधार कार्ड में जो भी अपडेट कराया हुआ था वो दोस्तों यहाँ पर क्या हुआ, सक्सेसफुली अपडेट हो गया है। यदि दोस्तों अपडेट नहीं हुआ होगा तो यहाँ पर प्रोसेस में दिख रहा होगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा।